इस वीडियो में Live Demo पूरा प्रोसेस जानेंगे कैसे आप लोग सीएमए का Answer sheet detail को फिल करोगे, सही तरीका क्या रहेगा ताकि आप लोग एग्जाम में मिस्टेक ना कर पाओ। हो सके स्टूडेंट्स तो इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा सीएमए स्टूडेंट्स के साथ, और आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि सीएमए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। प्लीज स्टूडेंट्स सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब बात कर लेते हैं Live Demo, कैसे आप लोग सीएमए का Answer sheet detail को फिल करोगे। इस वीडियो में बात करेंगे CMA intermediate and CMA final answer sheet detail को कैसे फिल करना। फाउंडेशन स्टूडेंट्स ज़्यादा कमेंट करोगे तो आपसे भी रिलेटेड जल्दी वीडियो इस चैनल पे देखने को मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बने रहे। आपके मन में डाउट आ सकता है ना कि Answer sheet detail हो या आंसर लिखना हो सीएमए का, किस पेन का यूज करोगे। तो आप चाहो तो ब्लू पेन का यूज कर सकते हो या ब्लैक बॉल पेन का, दोनों में से कोई एक पेन का ही यूज कीजिएगा। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया। Answer sheet detail लिखते समय हो सकता है आप ब्लू पेन का यूज कर रहे हो तो ब्लू पेन से ही सर्कल करना, ब्लू पेन का यूज करोगे तो ब्लू पेन से ही सर्कल करना, आंसर भी ब्लू पेन से लिख सकते हो। आप चाहो तो ब्लैक बॉल पेन का यूज करना तो ब्लैक बॉल पेन का भी यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब सबसे पहले आपको क्या करना होगा, Answer sheet detail पे आप लोग अपना रोल नंबर लिखोगे। रोल नंबर कहाँ गिवन होगा, आपके एडमिट कार्ड पे गिवन होगा। देख करके रोल नंबर सही से लिखना है। ब्लू पेन से लिखना चाहो तो ब्लू पेन से लिख सकते हो, ब्लैक बॉल पेन से लिखना चाहो तो ब्लैक बॉल पेन से लिख सकते हो। और हाँ, सर्कल भी आपको पेन से ही करना है, ठीक है। तो सर्कल कर दीजिएगा, सही तरीके से सर्कल करना है। मान लेते हैं Answer sheet detail को आप लोग फिल कर रहे हो ब्लू पेन से, तो ब्लू पेन से ही सर्कल करना है। ब्लैक बॉल पेन से फिल कर रहे हो तो ब्लैक बॉल पेन का ही से ही सर्कल करना है। पेपर कोड आपके क्वेश्चन पेपर पे गिवन होगा, वहां से देख करके यहाँ पे लिखना है और उसके बाद सर्कल कर देना है। सिंपल सा बात है। रोल नंबर इन वर्ड, दो तरीका से रोल नंबर इन वर्ड को लिख सकते हो। जैसे कि एग्जांपल के लिए one two three four five six इनका रोल नंबर है तो one two three four five six ऐसे भी लिख सकते हो, या दूसरा तरीका है one lakh twenty three thousand four hundred fifty six ये भी लिख सकते हो वर्ड में। दोनों तरीका सही है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन, जो भी डेट को एग्जाम हो रहा है तो यहाँ पे एग्जाम डेट लिख देना, कोई डाउट आना नहीं चाहिए। अब साइड में क्या है, ग्रुप लिखा हो, ग्रुप वन का एग्जाम दे रहे हो तो वन लिख देना, टू का एग्जाम दे रहे हो तो टू लिख देना, सिंपल सा बात है, वर्ड में लिख दोगे। इसके नीचे में सिलेबस के बारे में पूछा जाएगा। आप 2016 सिलेबस में दे रहे हो तो 2016 सिलेबस को ही सर्कल करना, 2022 सिलेबस में एग्जाम दे रहे हो न्यू सिलेबस में तो 22 वाले को सर्कल करना। ये चेंज किया गया, पहले सिर्फ ओल्ड सिलेबस में एग्जाम होता था तो सिर्फ ओल्ड सिलेबस का ही ऑप्शन शो करता था। यहाँ पे मिस्टेक नहीं करोगे, अदरवाइज आपका रिजल्ट भी विथहेल्ड हो जाएगा। इसके नीचे में मीडियम पूछेगा, कौन से मीडियम में आप एग्जाम दे रहे हो। इंग्लिश मीडियम में एग्जाम दे रहे हो तो इंग्लिश को सर्कल करोगे, हिंदी मीडियम में एग्जाम दे रहे हो तो हिंदी को सर्कल करोगे। सिंपल सा बात है, जिस भी मीडियम में एग्जाम दे रहे हो उसी मीडियम को सर्कल करना है, यहाँ पे मिस्टेक नहीं करना है। और ये जो बॉक्स है जो कि आपके स्क्रीन पे मैं सर्कल कर रहा हूँ, यहाँ पे आप लोगों को कुछ भी नहीं करना। इनविजिलेटर अटेंडेंस रजिस्टर से निकाल करके एक स्टिकर को यहाँ पे लगाएंगे, आप लोगों को कुछ करने का जरूरत नहीं है। नीचे में यहाँ पे आप लोगों को सिग्नेचर करना है, तो आप लोग जो सिग्नेचर करते हो वो सिग्नेचर यहाँ पे कर दीजिएगा। अब ध्यान से बातें को सुन लेना। पार्ट बी में, पार्ट बी में आप लोगों को ज़्यादा कुछ करने का जरूरत नहीं है। ये जो सर्कल कर रहा हूँ यहाँ पे भी कुछ करने का जरूरत नहीं है, ऑफिस यूज के लिए यहाँ पे साइड में पार्ट बी के सबसे ऊपर में सब्जेक्ट नेम, और ये जो बॉक्स मैं सर्कल कर रहा हूँ वहाँ पे अगर आप लोग एडिशनल सीट लोगे तो लिखोगे, अदरवाइज स्किप कर दोगे।
इसके नीचे में इन्विजिलेटर सिग्नेचर करेंगे। ये जो पार्ट है जो मैं सर्कल कर रहा हूँ, यहाँ पे आप लोगों को कुछ भी नहीं करना, ठीक है। आप लोग इसको ब्लैंक छोड़ दोगे, आपके काम का नहीं है। इसके जो नीचे वाले पोर्शन है यहाँ पे आप लोगों को कुछ भी करने का जरूरत नहीं, ये सब आपके काम का नहीं। जितना डिटेल था मैंने बता दिया क्या फिल करना है। और हाँ, आंसर लिखते समय आप चाहो तो ब्लू पेन का यूज कर सकते हो या ब्लैक बॉल पेन का यूज कर सकते हो, टोटली आप पे डिपेंड करता है। तो ये सही तरीका है Answer sheet detail को फिल करने का CMA intermediate and CMA final का। अगर आप लोग दिसंबर 23 में एग्जाम दे रहे हो तो वीडियो तो देख लियो, प्लीज अपने फ्रेंड लोगों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। प्लीज स्टूडेंट्स अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए इस वीडियो को। और आपका डाउट क्लियर हो गया तो कमेंट बॉक्स में thank you जरूर बोलिएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि CMA course के रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और announcement मिस ना हो पाए। प्लीज स्टूडेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, प्लीज हमें सपोर्ट करें। हम लोगों का फैमिली मेंबर अढ़ाई लाख कंप्लीट करने वाला है, तो जल्द से जल्द आप लोग सब्सक्राइब करें जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए।